आज हम चर्चा करेंगे योग पर। श्रेष्ठ योगी बनने की इच्छा होना बहुत श्रेष्ठ इच्छा है। यह है स्वयं के प्रति श्रेष्ठ कामना। अनेक लोग बाबा के बच्चे बहुत अच्छे योगी बनने का संकल्प रखते ही हैं। ये योग न केवल अपने को सुख देता है, बल्कि संसार में भी योग के वाइब्रेशंस अनेकों को राहत देते हैं। योगी बनने की इच्छा है सभी में? पक्की? सच्चे मन की इच्छा, किसी के कहने से, मेरे कहने से नहीं, अंदर की आवाज हो कि जब भगवान ने स्वयं आकर राजयोग सिखाया है, बिल्कुल सहज है। जो योग पहले से सिखाए गए थे अति कठिन थे, इसलिए एक हजार सन्यासियों में कोई एक कर पाया, हुआ ही नहीं। पतंजलि का अष्टांग योग बाबा ने बिल्कुल सरल कर दिया, धारणाएं भी सरल कर दी। उसमें भी ये सब धारणाएं हैं, लेकिन कोई उसको अपना नहीं पाया। पवित्रता भी है, अन्न की शुद्धि भी है, शारीरिक शुद्धि का वर्णन भी है, चोरी न करना, संग्रह न करना, झूठ न बोलना, शुभ सोचना, दस नियम हैं जिनको यम नियम कहा गया। वहाँ बाबा ने बिल्कुल सरल कर दिया। तो हमारे अंदर शुभ संकल्प होना चाहिए। ये सुख जो केवल एक बार मिलता है पूरे कल्प में, मुझे इस सुख से अपनी झोली भरनी है। न ये मौका दोबारा मिलेगा, न ऐसा योग कोई सिखा पाएगा। बहुत बड़े भाग्य की निशानी है, हम सभी बाबा के पास आ गए और सहज ज्ञान और राजयोग की विधि हमारे पास आ गई। फिर कहता हूं, संकल्प करें श्रेष्ठ योगी बनने का, क्योंकि इसके लिए मनुष्य को त्याग की आवश्यकता होती है। सभी अपने को देखेंगे, मेरी रुचि कहाँ कहाँ है।
संगम युग को एक विशेष वरदान है तुरंत फल देने का, जिसको बाबा ने कहा प्रत्यक्ष फल। हम तो यज्ञ को पचास साल से पूरी समीपता से देखा है, अब अच्छी तरह जानते हैं। जिसको बड़ा ऑफिसर बनने की इच्छा हुई यज्ञ में, वो बन गए। जिसको बड़ा इंचार्ज बनने की इच्छा हुई, उनकी इच्छा पूर्ण हो गई। जिसको इच्छा हुई मुझे बहुत मान सम्मान मिलना चाहिए, वो भी पूरी हो गई। और थोड़ों की इच्छा थी हमें श्रेष्ठ योगी बनना है, उनकी भी पूरी हो गई। किसी की इच्छा थी मुझे बहुत सेवाएं करनी है, भाषण करने हैं, वो भी पूर्ण हो गई। संगम युग कोई वरदान है, इसलिए क्यों न हम सबसे सुंदर संकल्प करें कि मुझे बाबा से सर्व खजाने ले लेने हैं। है या नहीं ये अच्छा संकल्प? विकास खुश हो रहा है, बांटने होंगे, भिखारी हमारे द्वार पर आएंगे। और भारत की ये परंपरा है, इस कल्चर है कि द्वार से कोई भी खाली हाथ न जाए। है या नहीं? हमारे द्वार से भी कोई खाली हाथ न जाए। इसलिए हमें शांति का खजाना, सुखों का खजाना, शक्तियों और पवित्रता का खजाना, खुशी और दुआओं का खजाना बहुत जमा करना है। जो भी आए दुआएं लेकर जाए। बाबा कहते थे, उदाहरण देते थे, तुम्हारे द्वार पर कोई प्यासा आए तुम उसे भोजन थोड़ा ही दोगे, भोजन की उसे जरूरत नहीं, उसे पानी की जरूरत है। कोई तुम्हारे पास ज्ञान लेने आएगा तो कोई केवल प्यार लेने आएगा, उसे प्यार देना होगा, ज्ञान नहीं। तुम सोचो ये ज्ञान सुनता नहीं, जाओ भाई, प्यार दे के तृप्त करके उसे भेजना होगा तो फिर आएगा। किसी को केवल शांति चाहिए, किसी को किसी समस्या का समाधान चाहिए, वो हमें देना होगा। जैसे आजकल हमारे सभी सेंटर्स में आने वालों में मानसिक रोगों से ग्रस्त लोग ज़्यादा आ रहे हैं।
मुझे खुशी नहीं रहती, मेरा डिप्रेशन बढ़ रहा है, मुझे रात को नींद नहीं आती, व्यर्थ संकल्प बहुत ज़्यादा चल रहे हैं, कंट्रोल ही नहीं हो रहे, हम दुखी हो गए हैं, हमें मार्ग बताओ। अब वो ज्ञान नहीं सुनते, उनको वही चाहिए कि मानसिक रूप से उन्हें राहत मिल जाए। हम कहते हैं राजयोग सीख लेना और मिल जाएगी, वो ये नहीं करेंगे। तो हमें ये परखना होगा किसको क्या चाहिए। जब हम उसको वही देंगे तो तृप्त होंगी आत्माएं और आगे बढ़ेंगी, ज्ञान भी लेंगी, बाबा से मिलन भी करेंगी। तो बहुत अच्छा योगी हमें बनना है। मैं एक बात कहा करता हूँ, मैं खुद से पूछता था, मैं पूछता था पचास साल पहले, आप सब भी जानते हैं उसको, और आज गहराई से पूछें अपने से, बाबा की मुरली में आया, बच्चे कम से कम मुझे आठ घंटे रोज याद करो। सुना है ना सभी ने? जब हम ये सुनते हैं तो हमारे अंदर क्या विचार उठता है? हमें से अनेक, उन्हें पता नहीं कि वो ये सोच रहे हैं, संकल्प कर देते हैं ये अपना काम नहीं है, अंदर ही अंदर उन्हें पता नहीं चलता। हमें तो बहुत सेवाएं हैं, हम कैसे इतना योग कर सकेंगे। कोई तो सोचते हैं आठ घंटे बैठना पड़ेगा, अपने से तो नहीं बैठा जाएगा, कमर दुख जाएगी, हम नहीं करेंगे। हम रिजेक्ट कर देते हैं बाबा की बात को। देख लें आप सभी, होता है या नहीं? माताएं सोचेंगी हम तो गृहस्थ में रहने वाले, हमसे कहाँ होगा, जो समर्पित है ना वो करेंगे। समर्पित वाले सोचेंगे हम सेंटरों में रहते हैं, यहाँ बहुत सेवाएं मधुबन वाले कर सकते हैं। मधुबन वाले सोचते हैं हमें तो उनसे भी ज़्यादा सेवा। सबने कोई ना कोई कारण दे के उस मुख्य बात को रिजेक्ट किया हुआ है। मैं राइट हूँ या नहीं? गहरी बात है ये। और जो इसे स्वीकार कर ले कि मुझे करना है, जब भगवान कह रहा है तो हम नहीं करेंगे तो कौन करेगा। देखो मैं अपना चिंतन सुनाता हूँ, 69 का चिंतन था ये मेरा। बाबा ने कहा ये छत बड़ी बनवाई है, ट्रेनिंग सेक्शन बना था तब शांति स्तंभ के सामने, ये लंबी छत बनी है, बनी रहे थे, रहा था तो बाबा ने शरीर छोड़ा।
तो बाबा कहते थे बड़ी छत तुम्हारे लिए बनवाई है, इस पर जाकर मनन करो, योग करो। तो मैं बहुत रहता था वहाँ, एकांत होता था। मधुबन में ऐसे सीजन नहीं होते थे जैसे अब सीजन है। थोड़ा सा सीजन, बाकी थोड़े थोड़े लोग होंगे खाली। मैं अपने से पूछता था, आप भी पूछेंगे। मैं अपने को इस तरह बात करता था, तुम बुद्धिमान हो, तुम्हारे पास योग का सरल ज्ञान है, क्योंकि मुझे पतंजलि के योग का पता था वो क्या है, कठिन। तुम्हारे पास योग का सरल ज्ञान है, तुम्हारे पास शक्ति है। छोटे थे हम, शरीर की ताकत भी है, मन की ताकत भी है। यदि तुम ही योगी नहीं बनोगे तो भला कौन बनेगा। उमंग आती थी बहुत ज़्यादा। तो अपने टीचर स्वयं बनना चाहिए। और जब हमें कोई श्रेष्ठ लक्ष्य होता है तो हम उसके विपरीत बातों को स्वतः ही छोड़ देते हैं। हमें कोई सेवा ही करनी हो, दो घंटे में पूरी करनी हो, तो हम इधर उधर नहीं लगते ना, हम उस पर पूरा फोकस कर देते हैं। हमें कोई बहुत इम्पोर्टेंट काम करना हो, उसमें आज छः घंटे लगने हो, हम अपने को पूरा डेडिकेट कर देते हैं, समर्पित कर देते हैं उस कार्य के लिए। खाना भी खाना होगा ना, कहेंगे दो घंटे बाद खा लेंगे, स्नान को भी रोक लेंगे, बाद में करेंगे। करते हैं या नहीं? हम भी अपने को श्रेष्ठ योगी बनाने के लिए अपने को खुद मोटिवेट किया करें, अपने टीचर बन जाएं, अपने को प्रेरित किया करें, क्योंकि आपके घरों की समस्याएं भी योग से ही जाएंगी। अगर हम समस्या समस्या में रहे, सोचते ही रहे बहुत समस्याएं हैं, तो समस्या हमें घेर लेंगी। और समस्याएं ऐसी हैं, यदि कोई उससे निकलने का मार्ग नहीं जानता तो वो चक्रव्यूह की तरह है जो नष्ट कर देंगी। हमें निकलने का मार्ग आना ही चाहिए। तो हम ध्यान दें, अगर हम अच्छे योगी बन जाएंगे तो समस्याएं स्वतः ही लोप हो जाएंगी, हमें कुछ नहीं करना पड़ेगा। बहुत सुंदर एक बात सभी याद रखेंगे, ये ड्रामा गतिमान है ना, चल रहा है या रुका हुआ है? हर पल चल रहा है। जो सीन अब है थोड़ी देर के बाद नहीं रहेगा, दूसरा आ जाएगा, और थोड़ी देर के बाद तीसरा आ जाएगा। कुछ भी इसमें स्थिर नहीं है, गति है इसमें। हम समस्याओं को जाने दिया करें। जितना हम उसके बारे में सोचते हैं, जितना हम उसके बारे में चिंता करते हैं, जितना उसे परेशान रहते हैं, हम समझ लें हमने समस्या को पकड़ लिया है, गति रोक दी है, वो आगे कैसे बढ़े।
हमने तो उसे पकड़ लिया, वो आगे जाना चाहती थी। हम उसका चिंतन चिंता न करके अपनी स्वस्थिति के बारे में सोचा करें तो अच्छे योगी बनने वालों को अपने को अंतर्मुखी कर लेना चाहिए। अंतर्मुखी का अर्थ चुप रहना नहीं होता, केवल अंतर्मुखता का अर्थ है जो हमारे बाह्य आकर्षण हैं कर्मेंद्रियों के, उनको हम छोड़ दें। हम इधर उधर बहुत देखते हैं कौन क्या कर रहा है, ये बाह्य आकर्षण है। हम ये देखने लगे मुझे क्या करना है और मैं क्या करता हूँ करती हूँ, ये अंतर्मुखता है। कर्मेंद्रियों का खिंचाव बाहर की ओर, आंखें बाहर का देखती हैं, तीसरा नेत्र अंदर का देखे, कान बाहर का सुनते हैं, केवल भगवान की सुने, ये अंतर्मुखता है। मुख कम बोले तो चिंतन अच्छा होगा। तो बहुत अच्छी तरह जिसको योगी बनना हो व्यर्थ से आंखें कान बंद कर ले। दादी जानकी से सीखा था हमने, कहा करती थी योगी बनना है तो संसार में ऐसे जियो जैसे तुम अकेले हो, सेवा करनी है तो सबके साथ ऐसे मिल जाओ जैसे सब तुम्हारे हैं, तुम सबके हो। बहुत अच्छा लगता था हमें ये महावाक्य। तो उन चीज़ों को हम छोड़ दें जो हमारे योग के मार्ग में बाधाएं हैं। अगर हम घंटों व्यर्थ सुनेंगे तो योग तो लगेगा नहीं। फिर सभी प्रश्न करते हैं, मन बहुत भटकता है योग में, भटकता नहीं है, बोलो भटकाया जाता है। अगर हम संकल्प कर लें ये मन की शक्ति बहुत बड़ी शक्ति है, इससे हमें विश्व कल्याण करना है, तो हम ये व्यर्थ की बातें सुनेंगे नहीं, देखेंगे नहीं। मुझे बहुत अच्छी लगती है ममा की एक बात, क्योंकि हम भी बहुत जाते हैं बाहर, शहरों में जाते हैं गाड़ियों से, सामने बड़े बड़े बोर्ड दिखाई देते हैं, होर्डिंग्स लगे होते हैं ना एडवर्टाइजमेंट के। रमेश भाई ममा को कार से घुमा रहे थे कहीं, बहुत अच्छी एडवर्टाइजमेंट का बोर्ड था। निकल गया तो भाई साहब ने मामा से पूछा, मामा आपने ये देखो कितना सुंदर बोर्ड लगा, देखा? क्या उत्तर था मामा का? मामा अगर ऊपर देखती है तो ऊपर वाले को ही, नहीं तो नीचे अपने को। ये है उनके संकल्प और धारणाएं जो संसार की सर्वश्रेष्ठ आत्मा है। मामा महान योगी, महानतम योगी। बाबा ने भी तपस्या बाद में शुरू की थी, कहने की बात तो नहीं है, उनके साथ तो शिव बाबा थे, पर मामा ने तो आते ही शुरू कर दी थी। तपस्या का ज्ञान भी कम था, केवल इस संकल्प में बैठते थे मैं आत्मा हूँ या मैं विष्णु स्वरूप हूँ। नशा भी ये रहता था मैं गॉड का बच्चा गॉड हूँ। सुनिए आपने बातें? एक दादी से हमने पूछा, वो किचन में आई, दादी आप योग कैसे करते थे? बस नशे में बैठे रहते थे, मैं गॉड का बच्चा गॉड, बस और कुछ नहीं। अब तो कितना सुंदर सरल ज्ञान है हमारे पास, भिन्न भिन्न विधियां हैं, तो व्यर्थ से अपने को बचाते चलें। आज का संदेश तो सबको याद है ना, सब Gyan Sarovar वालों को बहुत अच्छे वाइब्रेशंस चारों ओर फैलाने हैं, क्योंकि पुनः सेवाएं हमारे सामने आ रही हैं। सेवाएं केवल उनसे नहीं होती जो क्लास करा देते हैं, जो ऑर्गेनाइज कर रहे हैं प्रोग्राम को, उनसे सेवा नहीं होती। सेवा होती है यहाँ के श्रेष्ठ वाइब्रेशन से। हर व्यक्ति Gyan Sarovar में आकर यहाँ के वाइब्रेशंस की महिमा करता है। यहाँ आए, पता नहीं क्या लगा हो गया हमें, तो मन शांत हो गया है, ये था वो था सब ठीक हो गया है। और ये वाइब्रेशंस कौन फैला रहे हैं? आप ही तो नहीं फैले ना। यहाँ तो भालू और भेड़िए रहते थे, पता है ना सबको, मेजर साहब को तो पता ही है क्या हाल था यहाँ का, चीते रहते थे। और अब यहाँ के वाइब्रेशंस तो यहाँ वालों ने बनाए होंगे ना। बाबा भी ऊपर से वाइब्रेशंस तब देता है जब नीचे वालों के वाइब्रेशंस ऊपर वाले के वाइब्रेशंस को अट्रैक्ट करते हैं। और ध्यान देंगे हम सभी, ऐसे सुंदर वाइब्रेशंस बनाएं कि ये Gyan Sarovar जादू की नगरी बन जाए। यहाँ आते ही अब से भी सुंदर होने जा रहा है, कुछ सालों में ये साक्षात्कार की भूमि बन जाएगी। जो भी यहाँ आएगा उसे अपने भाग्य का साक्षात्कार होगा। बाबा के महावाक्य हैं, तुम्हारे मस्तक टीवी की स्क्रीन बन जाएंगे, वो तुम्हारे मस्तक पर न जाने क्या क्या पढ़ेंगे अपने बारे में। तो ये सब सुंदर भविष्य हम सभी का इंतजार कर रहा है। मस्तक टीवी स्क्रीन उनकी बनेगी जो आत्मिक अभ्यास में बहुत ज्यादा रहेंगे। मैं बहुत चमकती हुई हीरा मणि तेजस्वी आत्मा भ्रकुटी सिंहासन पर है, इसका अभ्यास बहुत कर लेना चाहिए। और सभी बहुत अच्छी तरह ध्यान दे दें, जो अभ्यास हम बहुत कर लेंगे हमारा वही स्वरूप दूसरों को दिखाई देगा। अगर हमने बहुत अभ्यास कर लिया, मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, तो देखने वालों को हमसे शक्तियों की किरणें चारों ओर फैलती नजर आएंगी। यदि हमने बहुत अभ्यास कर लिया, मैं पवित्रता की देवी हूँ, पवित्रता का फरिश्ता हूँ, तो देखने वालों को हम धरती से ऊपर घूमने वाले फरिश्ते दिखाई देंगे। उन्हें लगेगा ये ऊपर कैसे हैं, ये तो हवा में हैं, धरती को टच नहीं कर रहे हैं। जो अभ्यास हम बहुत करेंगे। एक और बहुत सुंदर अभ्यास है, सर्वशक्तिवान मेरे सिर के ऊपर छत्र छाया है। जिन्होंने ये बहुत अच्छा अभ्यास कर लिया होगा, चोर डाकू भी देखेंगे ना, उन्हें दिखाई देगा इनके ऊपर तो भगवान की छत्र छाया है। और वो केवल दिखाई नहीं देगा, उसमें इतना तेज और प्रभाव होगा कि देखने वाले दूर भाग जाएंगे। बहुत तेजस्वी होंगी वो चीजें। सिंपल नहीं कि छत्र दिख रहा है यहाँ, बहुत प्रभावकारी, बहुत शक्तिशाली, जिसको देखने से ही ऐसे लोग जो निगेटिव हैं, गुंडे हैं, बदमाश हैं, भयभीत हो जाएंगे। बाबा ने कहा ना मुरली में उस दिन, बाबा भयानक रूप दिखा देता है माताओं का, और ये कईयों को हो चुका है। चोर घर में आए, माता अकेली थी, उसने बाबा, बस महाकाली दिखने लगी, वो चोर भाग गए, एक सेकंड में भाग गए। मैंने कल एक छोटी सी कहानी सुनाई, सच्ची कहानी, एक माता ने बताया। वो किचन का दरवाज़ा छोड़कर ऐसे ही चली गई अपने कमरे में, किचन घर में ही। बंदर बहुत हैं आजकल शहरों में, तीन बड़े बड़े बंदर आ गए फट से, और वो इसकी ओर बढ़ने लगे। ये चिल्लाई, मदद करो मदद करो, कोई नहीं सुने वहाँ। जब किसी ने नहीं सुना, इसको याद आया बाबा भी तो है, बाबा बचाओ। बस बंदर शांत हुए और चुपचाप वहां से निकल के दूसरी छत पे कूद गए। देखो बात छोटी सी है पर बहुत सुंदर है। लेकिन हमारा हाल द्रौपदी की तरह ना हो। क्या पहले सबके आगे हाथ जोड़े, किसी ने मदद नहीं की। चीरहरण होने लगा, तब याद आया, ओ वासुदेव तो मेरा भाई बना हुआ है। और याद करते हैं सामने दिखने लगा। कहीं ऐसा ना हो सारा खेल बिगड़ जाए। फिर याद आए बाबा भी तो है, बाबा भी तो है। नहीं, ऐसी आदत बनाए कि पहला संकल्प ही बाबा का हो। ये आदत से होगा, बिना प्रैक्टिस नहीं होगा। इसलिए जिसे योगी बनना हो वो प्रैक्टिस बहुत करेंगे। माताएं आई हैं सेवाओं में, बाबा के कमरे में दस दस मिनट भी बैठकर योग करें। योग ये नहीं कि वहां बैठ गए और बाबा को देखते रहे, वो तो कोई योग आता नहीं। बाबा को देखते रहना सामने योग नहीं है, वो तो भक्ति हो गई। बाबा के महावाक्य आप सबको याद आ जाएंगे, मुझे मेरे घर में याद करो। दो घर हैं, सूक्ष्म वतन या परम धाम। जब बाबा नीचे आते थे तो लास्ट में ये भी मुरली चली, मैं ब्रह्मा तन में हूँ, यहाँ याद करो। वो तो प्रैक्टिकल थे, पर चित्र को देखते रहना ये योग नहीं है। कई बहनें भी सेंटरों में सिखा देते हैं जिनको ज़्यादा नहीं आता, बाबा कमरे में बैठो, शिव बाबा का चित्र है ना, उसे देखते रहो, ये हो गया योग। ये योग नहीं है। पहला योग बाबा मेरा है। कहने की बात नहीं मेरा बाबा, कहना भी अच्छा है, पर उससे मेरापन हो जाए, अपनापन। जैसे आप सभी माताओं को अपने बच्चों से, अपने परिवार वालों से मेरापन है ना, सोचना थोड़ा ही पड़ता है, ये हमारे हैं। बाबा से भी ये बहुत सुंदर फीलिंग हो जाए, वो मेरा है। जैसे उसे फीलिंग है ये सब बच्चे मेरे हैं। कितनी महिमा करता है, कितना सम्मान देता है अपने बच्चों को, प्यार देता है। हमें भी ये गुड फीलिंग, डीप फीलिंग हो जाए, जो भगवान है, जो भाग्य विधाता है, जो सर्वशक्तिवान है, सृष्टि का बीज है, वो मेरा है। इसको चिंतन के द्वारा अपनी गुड फीलिंग में लाना है। तो जो मेरा है वो मेरे लिए है, वो मेरी केयर भी करेगा, मेरा ध्यान देगा, मुझे मदद भी करेगा। वो केवल कहने के लिए मेरा नहीं है, वो सब कुछ हमारे लिए होता है। इसलिए बाबा ने कह दिया, तुम बुलाओ और मैं ना आऊं, ये हो नहीं सकता, तुरंत आ जाएगा।
तो हमें अभ्यास बढ़ाने हैं। ये अभ्यास कहाँ से मिलेंगे हमें? रोज की मुरली से। रोज अच्छी अच्छी बातें मुझे ऐसे याद करो, ऐसे याद करो, साकार मुरलियों में भी बाबा सुनाते हैं। और जो रोज वरदान आता है उसमें और डेप्थ होती है, योग की भी और श्रेष्ठ स्मृतियों की भी। जैसे बाबा ने कुछ दिन पहले कहा और बहुत बार कहा है, यदि तुम ये याद करो कि ये पाँच हजार साल का खेल पूरा हो रहा है, अब मुझे वापस घर जाना है, तो ये भी ये भी <clears throat> मन मना भव है। दो तीन दिन पहले था, जैसे मैं ब्रह्मा तन में अवतरित हुआ हूँ सृष्टि को पावन करने के लिए, तुम भी अभ्यास करो, मैं आत्मा भी इस देह में अवतरित हुई हूँ विश्व कल्याण के लिए। यही अशरीरीपन हो गया। तो भिन्न भिन्न अभ्यास जो बाबा मुरलियों में सिखाते हैं वो करते रहें। मैं आपको दो चार चीजें सिखा दूं जो मुरलियों में नहीं आई पर संदेशों में आई थी। गुलजार दादी बहुत अच्छे अच्छे संदेश लाया करती थी। उसमें एक था, देखिए बहुत सिंपल प्रैक्टिस होगी, सभी चलते फिरते करेंगे। मैं लाइट हाउस माइट हाउस फरिश्ता हूँ और मेरे अंग अंग से रंग बिरंगी किरणें फैल रही हैं। संदेश दिया बाबा ने, ये अभ्यास किया करो। वो तो फैलती हैं, अगर हम उसकी अवेयरनेस में हैं, हम उसके स्मृति में हैं, स्वरूप हैं, तो हमें बहुत आनंद आएगा। जैसे हम अंधेरे में खड़े हों, लाइट नहीं, अंधेरा है, और अभ्यास करो, अंग अंग से चमकती हुई किरणें फैल रही हैं, क्लियर फीलिंग हो जाएगी। कोई हमें दूर से देख रहा है, ये ऐसे फरिश्ते हैं जिनके अंग अंग से शक्तियों की किरणें फैल रही हैं। विजन बनाए, चित्र बनाए, अपना प्रैक्टिस करेंगे, बहुत सुंदर अनुभव होंगे। एक संदेश आया, उसमें बाबा ने कहा, ऐसा अभ्यास करो कि ज्ञान सूर्य शिव बाबा आंखों के सामने है, थोड़ी दूरी पर, और सामने से उसकी किरणें पड़ रही हैं। बहुत पावरफुल योग हो जाएगा। किसी किसी को एक समस्या होती है कि जब बुद्धि परम धाम में ले जाते हैं तो सिर भारी होता है। कईयों की समस्या है ये, इसके कई ब्रेन के कारण हैं। दबाव पड़ता है, स्ट्रेस पड़ता है ब्रेन पे। वो उसको छोड़कर शिव बाबा ज्ञान सूर्य आंखों के सम्मुख है, सामने से ही किरणें आ रही हैं, समझो पांच सात फुट पर है, किरणें आ रही हैं।
बहुत सुंदर अनुभव हो जाएंगे। फिर धीरे धीरे वो अभ्यास हो जाएगा, जैसे जैसे ब्रेन एनर्जेटिक होगा, शक्तिशाली बनेगा, फिर परम धाम में बाबा के पास जाकर बैठना भी इजी हो जाएगा। एक तीसरा संदेश आया बाबा का, बहुत सुंदर है ये। अभ्यास करो, मेरे ऊपर एक तरफ ब्रह्मा माँ है, फरिश्ते रूप में देखो ब्रह्मा, उनके मस्तक से शीतल किरणें मुझे आ रही हैं। अभी कर लें, ब्रह्मा माँ मेरे एक तरफ, मस्तक से शीतल किरणें आ रही हैं, माँ से शीतलता आती है। दूसरी तरफ ज्ञान सूर्य है, उनसे शक्तियों की किरणें आ रही हैं। हम इसको गेम बना सकते हैं, खेल। बैठो आप, देखो इधर ब्रह्मा बाबा ऊपर शीतल किरणें आ रही हैं, दस सेकंड केवल। दूसरी तरफ ज्ञान सूर्य, शक्तियों की किरणें आ रही हैं, दस सेकंड, पांच पांच बार कर लो, मन एकाग्र हो जाएगा, बहुत पावरफुल योग हो जाएगा। केवल परमधाम में योग ही नहीं करना है, ये योग के भिन्न भिन्न मनोरंजक अभ्यास हैं। इनको बाबा ने मनोरंजन कहा है, सभी ने सुनाई है, योग को मनोरंजन बना दो, खींचातान वाला नहीं कि बैठ रहे हैं टाइट होके, बुद्धि को एकाग्र करने का प्रयास कर रहे हैं, हो नहीं रही है, टेंशन हो रही है, योग नहीं लग रहा है। योग को सिंप्लीफाई कर दो, कभी सिंपल अभ्यास करें, बहुत पावरफुल है और बहुत सहज है। घूमो, स्पेसिफिकली घूमो, पंद्रह मिनट लेकर घूमने लगो, ऊपर से बाबा की किरणें पड़ रही हैं, जैसे चित्रों में दिखाते हैं ना, ऊपर से फाउंटेन पड़ रहा है योगी के ऊपर, कभी शांति की किरणें, कभी पवित्रता की, कभी शक्तियों की। थोड़ी थोड़ी देर, जिसको ज़्यादा ना हो दस दस सेकंड किया करें, एक मिनट में तीनों का अभ्यास कर लें, फिर समय आप ही बढ़ जाएगा, अच्छा अभ्यास हो जाएगा। फिर एक एक मिनट कर लें, ऊपर से पवित्रता के वाइब्रेशंस आ रहे हैं। नहाते धोते काम करते, आप रोटी बना रहे हैं, बीच बीच में ये अभ्यास कर लें, भोजन खा रहे हैं, बीच बीच में ये अभ्यास कर लें। तो इस तरह इस योग को सहज बनाना है। एक और बात बहुत सुंदर, क्योंकि ये योग बाबा का शब्द है, प्रेम योग भी है। भगवान से प्यार किया है हम सब ने, इस प्यार में उससे बहुत अच्छी बातें करना, रूरिहान, और उसको शुक्रिया देना।
दोनों ही हमारे मन को उसके प्यार में मग्न करने वाले अभ्यास हैं। बातें करने के लिए सोचने की जरूरत नहीं। कई पूछते हैं क्या बात करें, मैं माताओं से पूछा करता हूँ, जब तुम दो मिलती हो और आधा घंटा बात करती हो, प्लान बनाती हो, क्या के क्या बात करेंगे? बनाता है कोई प्लान? दो मित्र मिलते हैं, घंटों बात करते हैं, प्लानिंग होती है क्या कोई? बाबा हमारा है, उससे नाता जोड़ लो, पिता है। जैसे बच्चे अपने बाप से बात करते हैं वैसे ही करो। बात करने का ये अर्थ भी नहीं हम बाबा की महिमा करते रहें। बाबा आप शांति के सागर हो, प्यार के सागर हो। बाबा कहता है मैं भूल गया हूँ क्या, तुम रोज याद दिलाते हो, सारे मुझे याद दिलाते हैं, बाबा आप सर्वशक्तिवान हो। ये नहीं, ये बहुत दूसरा तरीका योग का, जिन्हें कुछ नहीं आता, चलो यही सही। वो सर्वशक्तिवान है और मैं भी बहुत शक्तिशाली हूँ, अब उससे शक्तियों के वाइब्रेशंस लेने हैं। ये है योग। महिमा अगर उसकी हमें गानी है तो उसका दूसरा तरीका, बाबा आपने मुझे कितना सुख दिया, आपने मुझे सुखों का भंडार बना दिया। मुरली में था ना, सुखों की खान दे देता हूँ तुम्हें, आप कितने अच्छे हो, आप हमें कितना प्यार करते हो। ये है उसकी महिमा करने का तरीका। आपने हमें शक्तियां दे दी, हम तो कितने कमजोर थे, आपने हमें बोलना सिखा दिया। जानते थे क्या बोलना? हम में से कोई कह सकता था दुनिया में कि हम विश्व का कल्याण करेंगे? लोग मजाक करते आए हैं विश्व कल्याण करने, चेहरा तो देखो। अब हम नशे से कहते हैं हम विश्व कल्याणकारी हैं। किसने सिखा दिया ये? तो कितना महान हाईएस्ट हमारा बाबा है जिसने हमें भी बहुत महान बना दिया। यह है उससे रूढ़ियान का तरीका। तो याद किया करें, उसको शुक्रिया दिया करें। आप कहेंगे कैसे दें शुक्रिया? देखो बाबा ने हमें बहुत बहुत बड़ा ज्ञान दिया है। ये ज्ञान छोटा नहीं है। आते ही एक लाइन में कह दिया तुम आत्मा हो, ये शरीर नहीं हो। ऋषि मुनि इसी को जानने के लिए भटकते रहे, परेशान रहे, वाद विवाद होता रहा। तुम मन हो, दूसरे ने कहा नहीं हो। तुम बुद्धि हो, बिल्कुल नहीं हो। तुम सूक्ष्म शरीर हो, ये भी नहीं हो। इन सब से परे हो, आत्मा हो क्या है या नहीं है, सोचते ही रहे। और इधर एक ही लाइन में पूरा कर दिया।
और हमने मान लिया। हमें भी तो देर नहीं लगी ना मानने में। तो बाबा को शुक्रिया करो, आपने हमें कितना सरल, संपूर्ण, परफेक्ट ज्ञान दिया है। आपको बहुत बहुत शुक्रिया। ऐसा ज्ञान दिया कि सत्य की खोज समाप्त कर दी, ऐसा ज्ञान दिया मंजिल सामने दिखा दी, ऐसा ज्ञान दिया भटकन बंद कर दी। आपको लाखों लाखों बार शुक्रिया। ये रियल बात है या नहीं? दिल से शुक्रिया निकलेगा, निकालना नहीं पड़ेगा। आपने हमें तीसरा नेत्र प्रदान किया, आपने हमें सुदर्शन चक्रधारी बना दिया, आपने हमें त्रिकालदर्शी बना दिया। कोटि कोटि बार शुक्रिया। मन उसके प्यार में भरपूर हो जाएगा या नहीं? ठीक है, और शुक्रिया करें। देखो बाबा ने क्या क्या किया आकर। आप हमारी जीवन नैया के खिवैया बन गए। बन गए या नहीं? या किसी को है कि मरने के बाद पता नहीं कहाँ जाएंगे? हैं, शास्त्रों में बहुत बातें कर दी, इतनी नदियां पार करेंगे, काली गुफा से जाएंगे, नरक में धकेल दिए जाएंगे, यमदूत आरा चलाएंगे सिर पर, क्या क्या कर दिया। और हमारा क्या हो गया? ये शरीर छोड़ा बाबा के पास मुक्तिधाम में, फिर स्वर्ग में। कोई भविष्य की दुविधा नहीं, कोई मन में चिंता नहीं। श्रेष्ठ कर्म कर रहे हैं, प्रभु मिलन किया है, भविष्य हमारा बहुत सुंदर है। तो बाबा से बा-, बातें करें, उसको शुक्रिया किया करें। आप हमारी जीवन नैया के खिवैया बन गए, आप आकर हमारे सहारे बन गए। जीवन की यात्रा में हम अकेले थे, आपने आकर हमें साथ दिया, हमारे बोझ हर लिए, हमें बेफिक्र बादशाह बना दिया। आपको बारंबार शुक्रिया। इसके बाद योग करना, ये भी योग है, लेकिन पावरफुल योग इसके बाद करना, मन बाबा से क्षण भर के लिए इधर उधर नहीं होगा। ये है उसके प्यार में मग्न होने की विधि। तो हम ध्यान दें, सवेरे ही हम अपने को श्रेष्ठ स्मृतियां दिला दिया करें। सवेरे के समय को कई भागों में हमें बांट लेना है। सुंदर विचार, मुझे क्या करना है? भाग्य बनाने का समय है, मुझे सर्वश्रेष्ठ भाग्य बना लेना है। ये अवसर दोबारा हाथ में नहीं आएगा, मुझे ये अवसर हाथ से निकलने नहीं देना है। एक ही संकल्प हमें जागृत कर देगा। बाबा ऊपर बैठकर मेरा आह्वान कर रहा है, आओ बच्चे, ये सब खजाने और वरदान तुम्हारे लिए है, जो चाहे ले लो। जागृति आ जाएगी, आ जाएगी या नहीं? सवेरे ऐसे सुंदर संकल्पों से अपने को चेतन करेंगे तो मन की तन की सारी सुस्ती नष्ट हो जाएगी। फिर लक्ष्य बना लें यही, बाबा को श्रेष्ठ प्राप्तियों के लिए शुक्रिया करने लगे, उठते ही करने लगे तो बहुत अच्छा। बाबा आपने मुझे सब कुछ दिया, मेरे भाग्य को सबसे ऊंचा उठा दिया। और एक शब्द बाबा ने बोला है, मैंने तुम्हें मास्टर भाग्य विधाता भी बना दिया है। आपको बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे जैसा खुशनसीब, मेरे जैसा भाग्यवान संसार में कोई नहीं। सच्ची बातें हैं ना ये, ये हमारे दिल से निकलेंगी ही, इसमें कुछ भी सोचने की और कल्पना करने की बात नहीं, ये हमारे बारे में सत्यता है। सवेरे ये करेंगे, फिर जब योग में बैठेंगे तो पहला अभ्यास, मैं आत्मा भ्रकुटी की कुटिया में हूँ। बहुत अच्छा अनुभव, अलग, दोनों अलग, मैं अलग, ये देह अलग, अपना स्वरूप बिल्कुल क्लियर दिखे, क्लियर चमकती हुई आत्मा। कभी मैं आत्मा इस तन में अवतरित हुई हूं। फिर पांच स्वरूपों का अभ्यास जोड़ दें इसी से। सतयुग के आदि में हम क्या थे, अपना स्वरूप सामने ले आए। मेरा पूज्य स्वरूप ये है, सामने लाएंगे पहले। मैं श्रेष्ठ ब्राह्मण और ऐसा फरिश्ता मुझे बनना है, ये स्वरूप सामने लाएं। तीन स्वरूप हो गए हमारे, देवता, पूज्य, फरिश्ता। उससे पहले मैं आत्मा, ब्राह्मण तो हम हैं ही। पांच स्वरूपों का अभ्यास दो तीन बार कर लेना चाहिए, थोड़े चिंतन के साथ। उसके बाद रूहानी ड्रिल करेंगे। मैं ये एक सिंपल विधि आपके सामने रख रहा हूँ। मैं आत्मा यहाँ से फरिश्ता बनकर सूक्ष्म लोक में बाबा के सामने, बाबा से बातें करें, उसको शुक्रिया करें। फिर मैं आत्मा परम धाम में, फिर वहाँ से वापस देह में दो तीन बार ये भी कर लें, राउंड ले लें।
इन सबसे हमारा योग रुचिकर होगा। रुचिकर समझ गए? योग करने को मन करेगा, बस अब करते ही रहें। अगर आप बैठे हैं तो बैठे ही रहें, ऐसी स्थिति बन जाएगी। फिर परमधाम में स्थित हों या बाबा की किरणें रिसीव करें, संसार को सकाश दें। सकाश देने की एक सहज विधि मैं सभी के सामने रख रहा हूँ। बाबा का महावाक्य साकार मुरलियों का, जब तुम दूसरों को आत्मा देखते हो माना उन्हें करंट देते हो। तो आप एक चित्र बनाएं, एक विजन बनाएं, मेरे चारों ओर लाखों करोड़ों आत्माएं चमकती मणियां हैं। देखो दुनिया में अभी देखो करोड़ों चमकती मणियां, इधर मैं लाइट हाउस माइट हाउस, बाबा की किरणें मुझ पर आ रही हैं और मुझसे ये वाइब्रेशंस इन करोड़ों आत्माओं को जा रहे हैं। जैसे सूक्ष्म सूक्ष्म धागे, बहुत सूक्ष्म गोल्डन धागे जुड़े हुए हैं हम इन सब करोड़ों आत्माओं से। तो बाबा की शक्तियां मुझ में समा कर इन करोड़ों को जा रही हैं। कभी ग्लोब के ऊपर खड़े होकर कर लें, ये अपने कमरे में बैठ के ही कर सकते हैं, बाबा के कमरे में यहाँ बैठकर बहुत अच्छा इससे अनुभव हो जाएगा। पसंद है तो सभी बहुत अच्छी प्रैक्टिस करेंगे। योग तो बड़ा सब्जेक्ट है, अब इसको यहीं समाप्त करते हैं और Gyan Sarovar में आप सभी को बहुत सुख मिल जाएगा, आपकी यात्रा सफल हो जाएगी। इसलिए जो घर गृहस्थ में रहने वाले भाई बहनें हैं वो बहुत अच्छा अभ्यास करते हुए अपने को यहाँ से भरपूर करके ही जाएंगे और बार बार आएंगे। आएंगे ना? ठंडी तो नहीं लगती बहुत है तो सही, पर अभी बहुत ज़्यादा नहीं है। इसको ज़्यादा ना समझना आप, यहाँ वाले जानते हैं इससे बहुत ज़्यादा होती है यहाँ, इसलिए आपको देखकर प्रकृति भी मदद कर रही है, थोड़ी कम ठंडी है पर है ज़रूर। लेकिन मैं प्रकृति की मालिक हूँ, इस नशे में रहेंगे तो ठंडी का असर नहीं होगा। ओम शांति। अभी यही योग करेंगे, बाबा की किरणें मुझ में समाकर करोड़ों आत्माओं को जा रही हैं।